हेलो बच्चों, आज हम हिंदी मधुरिमा का पाठ अठारह पढ़ेंगे, जो कि हमारा लास्ट पाठ है आ, अमर सेनानी भगत सिंह। ठीक है बच्चों, आज से तिहत्तर वर्ष पूर्व, तिहत्तर वर्ष पहले भारत किसका गुलाम था आप सभी जानते हैं ना। आ, पहले हमारा देश जो है अंग्रेज़ों का गुलाम था, ठीक है, जो कि इंग्लैंड से आए थे व्यापार करने के बहाने और उन्होंने हमारे देश पर कब्जा कर लिया, यानी कि हमारे देश को गुलाम बनाते रहे धीरे धीरे। अंग्रेज़ों की गुलामी से भारत को बच्चों अमर शहीदों और स्वतंत्रता सेनानियों ने आज़ाद कराया था। आप लोगों को भी, आप लोग भी इसके बारे में सुना होगा ना आप लोगों ने, तो जानते हैं कि इस पाठ के अंदर क्या है। देश को स्वतंत्र कराने के लिए कितने महान सेनानियों ने अपने प्राण की, प्राणों की आहुति दे डाली, उन सभी के नाम स्वर्णाक्षरों में लिखने योग्य है। उन्हीं में से एक थे भगत सिंह, शहीद भगत सिंह कहते हैं उनको, ठीक है। प्रस्तुत पाठ में शहीद भगत सिंह की जीवन गाथा वर्णित है। तो ये जो कहानी है, ये जो कविता है, उसके अंदर क्या है, उनकी जीवन गाथा है। भगत सिंह की जीवन में क्या-क्या हुआ था थोड़ा बहुत उसमें लिखा गया है, ठीक है। तो यही कहीं अंकित समाधि में भगत सिंह की अमर कहानी। तो क्या कहते हैं कवि कि भगत सिंह की जो अमर कहानी है, जो कि कभी भूलने लायक नहीं है, भूलने योग्य नहीं है, वो जो है समाधि में अंकित की गई है, अंकित कर दी गई है, यानी कि लिख, लिखा गया है। भले ही वो किताबों में लिखा हो या हमारे पूर्वज हमें बताते हों, जो है अमर सिंह के बारे में जो है अंकित की गई है, ठीक है, कि उन्होंने क्या-क्या किया। देता है इतिहास गवाही, वह था एक महाबलिदानी। हमारा इतिहास जो है गवाही देता है कि वह एक महाबलिदानी थे, यानी कि उन्होंने हमारे देश को आज़ाद कराने के लिए, स्वतंत्र कराने के लिए जो है अपना भी बलिदान दे दिया था, अपना सब कुछ न्यौछावर कर दिया था। और ये हमें बीते हुए कल से पता चलता है, ठीक है। अपना सब कुछ दाव लगाकर बना क्रांति का सफल सिपाही। अब भगत सिंह ने क्या किया था कि अपना सब कुछ दाव पर लगा दिया था, अपनी जान, अपने घर वाले, अपना सब कुछ, अपना धन दौलत जो है सब कुछ दाव पर लगा दिया था, यानी कि जानबूझकर दे दिया था। बना क्रांति का सफल सिपाही। इस तरह वो स्वतंत्रता आंदोलन में एक सफल सिपाही, सफल सिपाही बने थे। कांप गया अंग्रेजी शासन, उसने ऐसी हाँक लगाई। जब भगत सिंह जो है ने अपना सब कुछ निछावर किया और वो स्वतंत्रता संग्राम में कूद पड़े थे और जो है अंग्रेज़ों के ख़िलाफ़ उन्होंने विद्रोह कर दिया था तो अंग्रेज़ी शासन जो है काँप गया था, हिल गया था बिल्कुल कि ये क्या कर रहे हैं भगत सिंह ऐसा सोच के। उसने संयम और साहस का पाठ पढ़ा था स्वयं पिता से। भगत सिंह ने जो है ये सब कुछ जो है संयम और साहस यानी कि बहादुरी का पाठ जो है ये सब कुछ किससे सीखा था? अपने पिताजी से सीखा था। सुनी क्रांति की अनगिन लोरी झूले पर ही दादी माँ से। जब वो बहुत छोटे थे अपनी दादी से भी जो है कहानियाँ सुना करते थे क्रांतिकारियों की। ठीक है बच्चों, जैसे बचपन से ही हमारे दादा दादी हमारे घर में जो भी बातें होती हैं बच्चा वैसे ही बन जाता है जैसा कि उनके घर में वातावरण होता है। तो शुरू से ही उसने अपने मम्मी पापा, माता पिता, दादा दादी इन सबको क्रांतिकारियों के बारे में पता था और अंग्रेजी शासन कैसे हमारे देश के लोगों पर जुल्म करते हैं ये सब कुछ उन्होंने वो सुनते आए थे, इसलिए वो एक बहुत महान क्रांतिकारी बन गए थे। ठीक है, बचपन से ही जिसके मन में भाव भरे थे कुर्बानी के, और बचपन से ही जो भगत सिंह थे वो जो है कुर्बान होने के भाव भरे थे कि मैं तो अपने देश के लिए मर मिट भी जाऊँगा, ये वो सोचते थे। ठीक है, तो <clears throat> जिसके बदले लिए भयानक अंग्रेज़ों की बेईमानी के, जिसने बदले लिए भयानक अंग्रेज़ों की बेईमानी के, तो भगत सिंह ने क्या किया था? अन्याय के खिलाफ जो है, जो अंग्रेज़ों ने अन्याय, अंग्रेज अन्याय कर रहे थे हमारे देशवासियों पर, उसके जो है उसका बदला उन्होंने लिया, यानी कि स्वतंत्रता में जब स्वतंत्रता संग्राम में वो कूद पड़े थे, नारे लगाते थे और अंग्रेज़ों को मार देते थे, ये सब कुछ जो है वो करते थे, विद्रोह कर देते थे ना। इंकलाब जिसका नारा था, आज़ादी थी उसको प्यारी। शहीद भगत सिंह का नारा क्या था? इंकलाब जिंदाबाद। इंकलाब मतलब क्या होता है? विद्रोह, विद्रोह की आवाज़ होता है इंकलाब। आप लोगों ने भी सुना होगा ना कई बार, इंकलाब जिंदाबाद, इंकलाब जिंदाबाद, ये भगत सिंह का नारा था। आप लोगों ने फिल्मों में भी देखा होगा। <coughs> आप लोग देखिएगा शहीद भगत सिंह वाली नेट पे फिल्म देखिएगा, ओके। बहुत अच्छी फिल्म है, बहुत ढेर सारी बनी है, आप लोग उनमें से कोई सी भी देख सकते हैं। मरते दम तक रहा गूंजता जय जय से यह धरती सारी।
अब कवि कहते हैं कि मरते दम तक, यानी कि अपनी आखिरी सांस तक जो है जय भारत जय भारत, जय हो जय हो का नारा लगाते हुए वो इस दुनिया से चले गए। अंग्रेज़ों का दर्प चूर कर जब तक जिया रहा स्वाभि, स्वाभिमानी। जब तक भी वो जिए, जो शहीद भगत सिंह थे, वो जब तक भी जिए, वो जो है अंग्रेज़ों का जो है घमंड को चूर करते हुए जिए थे। और अपना स्वयं मौत को हँसते हँसते वरण किया ऐसा था मानी। यानी कि स्वयं ही उन्होंने जो है अप हँसते हँसते हुए मौत को अपना लिया था और स्वीकार कर लिया था, या हम कहें स्वीकार कर लिया था। क्रांतिवीर था सच्चा सैनिक, भय का उसमें नाम नहीं था। भगत सिंह एक क्रांतिवीर पुरुष थे बच्चों, जिसमें बिल्कुल भी अंग्रेज़ों के जुल्मों से उनकी सारी जवानी जो बीत गई थी अंग्रेज़ों के जुल्म से वे नहीं डरते थे। ठीक है, संघर्षों के, संघर्षों में यौवन बीता, क्षण भर का आराम नहीं था। उनका जो है सारा यौवन, सारा, सारी जवानी जो है संघर्ष करते करते बीत गई थी और उन्होंने बिल्कुल भी आराम नहीं था उनमें। वो सोचते थे कि मुझे जब तक देश आज़ाद नहीं हो जाता है तब तक मुझे आराम नहीं करना है, मुझे सांस नहीं लेनी है चैन की। अमर शहीदों की समाधि को माथ नवाते आए हैं हम। बच्चा, बच्चों, हम लोगों ने जितने भी अमर शहीद हुए हैं, उनकी वजह से, जिनकी वजह से आज हम आज़ादी की सांस ले रहे हैं, जो है हम जो चाहते हैं वो कर सकते हैं। प्रत्येक व्यक्ति जो है स्वतंत्र है। उन बलिदानों को जो है हम हमेशा शीश नवाते हैं, यानी कि हमेशा याद करते हैं। ठीक है, उनके बल शीश झुकाते आए हैं हम, उनको हम जो है शीश झुकाते आए हैं। तो बच्चों, पाठ में, इस पाठ में क्या संदेश मिलता है हमें कि मातृभूमि पर प्राण निछावर करने वालों का नाम अमर हो जाता है। आज भी बच्चों कहीं भी भारत पाकिस्तान का युद्ध हो या फिर भारत चीन का युद्ध हो, पहले भी भारत और पाकिस्तान में कई युद्ध हुए हैं, तो उनमें भी जो अमर शहीद होते हैं, उनको मतलब जो शहीद हुए होते हैं अपने देश की में लड़ाई में मारे जाते हैं, उन लोगों का नाम हमेशा जो है किताबों में छप जाता है, हमेशा जो है सब लोग याद रखते हैं। ठीक है, तो जो व्यक्ति शक्ति न होते हुए भी मन से हार नहीं मानता बच्चों, उसको दुनिया की कोई भी ताकत हरा नहीं सकती है। ठीक है, तो इसी के साथ हमारा ये पाठ, ये कविता यहीं पे समाप्त होती है। सारे बच्चे इस कविता को याद करेंगे। ओके, इसी के साथ मैं विदा लेती हूँ। Good bye.